Hello Dosto, तो Parallel love के लास्ट एपिसोड में जियाओ यांग को डैड का कॉल आया था और उनने उसे अपने ऑफिस में वर्क रिलेटेड मैटर के लिए बुलाया था, तो वो भागकर जाता है। नाउ Episode-5 start होता है। जियाओ यांग के डैड जियाओ यांग को अपने ऑफिस में देखकर सरप्राइज होते हैं, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ है कि जब जियाओ यांग ने वर्क की बात की है। Then झाओयान कंपनी डेवलपमेंट प्लान बनाती है और जियाओ यांग और उसके डैड को बताती है। फिर स्पीच कंप्लीट होने के बाद झाओयान और जियाओ यांग अपने ऑफिस में जाते हैं। तो जियाओ यांग लिन म्याओ और सु चैन को प्लान डिस्कस करते देखता है। तो वो लिन म्याओ से गुस्से में कहता है कि अब से तुम वर्क से रिलेटेड कोई डिसीजन नहीं लोगी। फिर झाओयान जियाओ यांग को मीटिंग के लिए बुलाती है। उस मीटिंग में सारा स्टाफ होता है सिर्फ लिन म्याओ को छोड़कर, क्योंकि जियाओ यांग नहीं चाहता कि वो उसका वर्क उससे पहले करे। लिन म्याओ अपनी ग्रैंडमदर से मिलने के लिए जाती है कंपनी में बिना बताए, और वो डिसाइड करती है कि वो ऐसे प्रिटेंड करेगी जैसे वो वेइजुन हो। जब लिन म्याओ हॉस्पिटल पहुंचती है तो वो देखती है कि वेइजुन पहले से ही वहीं है और वो अपनी ग्रैंडमदर के पास रो रही है, क्योंकि उसकी ग्रैंडमदर वेजिटेटिव स्टेट में है और वेइजुन की जॉब भी छूट गई। तो लिन म्याओ सोचती है कि कैसे हो गया, मैंने तो सब पहले से ही डिसाइड कर रखा था, क्या ये चेंज नहीं हो सकता। Then night के टाइम लिन म्याओ देखती है कि वेइजुन बाहर सीढ़ियों पर बैठकर रो रही है, तो वो डॉल की तरह ड्रेसअप होकर आती है और उसे कंफर्ट देती है। इधर जियाओ यांग और झाओयान अपनी मीटिंग रिपोर्ट जियाओ यांग के डैड को देते हैं। तो वो उस प्रोजेक्ट में लिन म्याओ की पोजीशन नहीं देखते, तो वो जियाओ यांग से पूछते हैं। तो जियाओ यांग कहता है कि हमें इस प्रोजेक्ट के लिए लिन म्याओ की नीड नहीं है, पर जियाओ यांग के डैड उसे फोर्स करते हैं लिन म्याओ को उस प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व करने के लिए, पर वो नहीं मानता। पर झाओयान मान जाती है और वो लिन म्याओ को पोजीशन अलॉट करने की बोल देती है। झाओयान लिन म्याओ को होटल में आने वाले गेस्ट का पर्सनल बटलर बनने को कहती है, तो वो ना चाहते हुए भी हाँ कर देती है, क्योंकि उस टाइम जियाओ यांग उसकी हेल्प नहीं करता। जियाओ यांग लिन म्याओ के डर से सीक्रेटली अपने घर जाता है। तभी अचानक वहाँ लिन म्याओ आ जाती है और वो जियाओ यांग से पूछती है कि वो उसके वर्क एबिलिटी और कैरेक्टर के बारे में क्या सोचता है, वो उसे ऐसे क्यों ट्रीट करता है, उसने उसे ऐसी पोजीशन पर अपॉइंट क्यों किया जिसके बारे में उसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो जियाओ यांग लिन म्याओ को एक्सप्लेन करता है कि उसका डिसीज़न नहीं है ये, ये तो झाओ यांग का डिसीज़न है। झगड़े के बाद लिन म्याओ डिसाइड करती है कि वो प्रोजेक्ट कंप्लीट करके वापस आकर कहीं और शिफ्ट हो जाएगी।
Then वो सभी होटल पहुंचते हैं। तो जब झाओयान सबको उनका वर्क दे रही होती है तो उसी टाइम जियाओयांग वहां आकर लिन म्याओ से पर्सनल बटलर बनने की मना करता है और उसे वापस अपना असिस्टेंट बनाने की कहता है, पर लिन म्याओ मना कर देती है। झाओयान को एक कैट मिलती है होटल के बाहर और वो उसे होटल में ले जाती है और शाओशिन से कहती है कि जब वो घर जाएगी तो उस कैट को घर ले जाएगी और शाओशिन से कहती है कि वो उस कैट के बारे में किसी को नहीं बताए। झाओदोंग झाओयान को लेकर टेंशन में है क्योंकि उसने कभी इतने बड़े प्रोजेक्ट पर वर्क नहीं किया, पर जियाओयांग के डैड को बिल्कुल भी टेंशन नहीं है। लिन म्याओ को मिस्टर शू का पर्सनल बटलर बनाया जाता है। मिस्टर शू को इजीली एलर्जी के सिम्टम्स हो जाते हैं डस्ट से और कैट के फर से, इसलिए लिन म्याओ को मिस्टर शू का अच्छे से ध्यान रखने को कहा जाता है। जियाओयांग लिन म्याओ के लिए परेशान होता है और वो शाओशिन से लिन म्याओ को फॉलो करने की कहता है और उसकी हेल्प करने की भी। लिन म्याओ मिस्टर शू का रूम पूरी तरह सफाई करके तैयार करती है और बाहर जाने लगती है। तभी वहाँ शाओशिन आता है और वो उसकी हेल्प करवाने की बोलता है, पर वो मना कर देती है। पर लिन म्याओ समझ जाती है कि उसे जियाओयांग ने भेजा है, पर शाओशिन कहता है कि वो सिर्फ चेक करने आया था कि वर्क सही तरह से हुआ है या नहीं, नहीं तो जियाओयांग को सबके सामने गिल्टी फील होगा। फिर लिन म्याओ शाओशिन से पूछती है कि जियाओयांग उससे गुस्सा क्यों है, तो वो उसे हिंट देता है कि ये कुछ रेजिग्नेशन लेटर से रिलेटेड है, पर उसे समझ नहीं आता। जियाओयांग सभी स्टाफ मेंबर से कहता है कि इस इवेंट के बाद वो सभी को सान्या ले जाएगा वेकेशन के लिए। उसी टाइम उसे शाओशिन का मैसेज आता है और उसमें लिखा है कि लिन म्याओ पूल का टेम्परेचर चेक करने गई है, तो वो उससे मिलने अकेले जाना चाहता है, पर उसके साथ झाओयान और पूरा स्टाफ जाता है। सब वहाँ पहुँचते हैं। लिन म्याओ स्विमिंग पूल का टेम्परेचर चेक करती है और वहाँ से जाने लगती है, तो अचानक से शाओशिन वहाँ आकर उसे डरा देता है, जिस वजह से वो पूल में गिरने ही वाली होती है। तो जियाओयांग उसे पकड़कर पीछे खींचकर उसे बचाता है, पर बेचारा खुद गिर जाता है। पूल में गिरने के बाद वो कहता है कि वो पूल का टेम्परेचर चेक करने गया था। शाओशिन जियाओयांग को रूम कार्ड देता है शावर लेने के लिए। जियाओयांग गलती से मिस्टर शू के रूम में चला जाता है और शावर लेने लगता है। लिन म्याओ मिस्टर शू का रूम चेक करने आती है और वो बाथरूम में चेक करती है तो वो जियाओयांग को वहाँ देखती है और चिल्लाने लगती है क्योंकि वो शावर ले रहा था और उसने उसे देख लिया था। Then लिन म्याओ जियाओयांग को रूम साफ करने को बोलती है, तो जियाओयांग मना कर देता है और कहता है कि तुमने मुझे पूल में जानबूझकर धक्का दिया, पर लिन म्याओ उसे कुछ एक्सप्लेन नहीं करती और उसे रूम साफ करने को बोलती है। तभी उस टाइम अचानक लाइट चली जाती है और लिन म्याओ गलती से जियाओयांग का बाथरोब खींच देती है। लाइट चली जाने के बाद दोनों का फनी सीन दिखाया जाता है।
देन लाइट आ जाती है। जियाओ यांग लिन म्याओ को एप्पल खाने की बोलता है तो लिन म्याओ उसे रोकती है और कहती है कि ये मिस्टर शू के लिए है क्योंकि उन्हें ऑड नंबर्स में फ्रूट पसंद है। तो जियाओ यांग एप्पल खाने लगता है और एक लिन म्याओ को देता है और कहता है कि अब ऑड हो गए क्योंकि सिर्फ एक ही बचा है। जियाओ यांग लिन म्याओ को अपने क्लॉथ्स लाने की कहता है। लिन म्याओ के पास कोई चॉइस नहीं होती और उसे ये करना पड़ता है। जब लिन म्याओ अपना रेजिग्नेशन लेटर जियाओ यांग के क्लोथ्स में देखती है तो वो समझ जाती है कि इतने टाइम से जियाओ यांग उससे गुस्सा क्यों है। फिर लिन म्याओ जियाओ यांग से कहती है कि वो उस रेजिग्नेशन लेटर को उसे नहीं देना चाहती थी और कहती है कि उसे उसके साथ वर्क का एक्सपीरियंस अच्छा लगा। और ये सुनकर जियाओ यांग खुश होता है और Episode-5 एंड होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे आप आने वाले ड्रामास की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें।